दोस्तों, आज मैं लाया हूं बारह हजार रुपए के अंदर आने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन, जिसमें पहला स्मार्टफोन Vivo T1x और दूसरा Samsung Galaxy F13। तो इन दोनों स्मार्टफोन की unboxing और comparison करेंगे एक साथ और देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए है बेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स पैकिंग पर नजर डालें तो व्हाइट कलर के बॉक्स में आता है T1x, जिस पर आपको काफी कलरफुल फॉन्ट में वीवो लिखा हुआ देखने को मिलता है। वहीं Samsung Galaxy F13 पर आपको मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर देखने को मिल जाता है। बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं, जिन्हें मैं आपको आगे बताता रहूंगा, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए, ऐसी वीडियोज मैं आपके लिए यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो शुरुआत करते हैं Vivo T1x से। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स नजर आएगा आपको, जिस पर वीवो की ब्रांडिंग की गई है और अंदर यहाँ पर आपको फोन को सेफ्टी देने के लिए दिया गया है एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर, काफी अच्छी क्वालिटी का, साथ में एक वारंटी कार्ड और quick start guide, user manual. इसके बाद नजर आता है स्मार्टफोन, इसे निकाल के फिलहाल रखते हैं साइड में। अंदर देखें तो आपको यहाँ पर एक चार्जर अडेप्टर दिया गया है 18 वोल्ट का, 5 वोल्ट 2 एम्पियर, 9 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके बाद आपको नजर आएगी एक व्हाइट कलर की यूएसबी केबल और ये है type C USB cable. Cable की लेंथ और क्वालिटी काफी बढ़िया दी गई है। इसके बाद आते हैं Samsung Galaxy F13 पर। सबसे ऊपर आपको एक मिनी बॉक्स नजर आ जाएगा जिस पर सैमसंग की ब्रांडिंग, इसके अंदर SIM ejector pin, quick start guide, user manual दी गई है। इसके बाद बॉक्स में रखा हुआ मिलता है स्मार्टफोन, जिसे फिलहाल रखते हैं साइड में। अंदर देखें तो आपको एक नॉर्मल जैसे सभी सैमसंग के स्मार्टफोन के चार्जर होते हैं वैसे ही चार्जर दिया गया है। ये 15 वोल्ट का है, 9 वोल्ट 1.67 एम्पियर, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। इसके बाद आपको एक डब्बी में मिलती है यूएसबी केबल। केबल की जो लेंथ है वो काफी शॉर्ट रखी गई है और ये टाइप सी यूएसबी केबल है, थोड़ी सी लॉन्ग देनी चाहिए थी केबल। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट लुक कुछ ऐसा आपको नजर आएगा। In hand feel Samsung Galaxy F13 मोटा और भारी लग रहा है हाथ में, जबकि Vivo T1x काफी स्लिम और लाइट वेट लग रहा है। साइज दोनों का लगभग एक जैसा है और दोनों पर आपको ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। स्क्रैच गार्ड वीवो पर आपको पहले से लगा हुआ मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन की पावर को मैंने एक साथ ऑन किया था, लेकिन यहां पर सैमसंग गैलेक्सी अभी तक ऑन नहीं हुआ है। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल। दोनों में आपको प्लास्टिक बॉडी मिलती है लेकिन डिफरेंट बैक पैनल। सबसे पहले T1x का बैक पैनल देखें तो यहां आपको बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल दिया गया है, जिस पर आपको काफी कमाल का कलर चेंजेस नजर आएगा। देखिए यहां पर बिल्कुल डार्क ब्लू और अभी यहां पर लाइट ब्लू, जो काफी कमाल का लग रहा है। इसके अलावा वीवो की ब्रांडिंग की गई है और ऊपर कैमरा सेटअप पे नजर डालें तो दो लेंस आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, जिसमें मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। वहीं पर Samsung Galaxy F13 का बैक पैनल देखें तो यहाँ बिल्कुल फ्लैट लेकिन कॉर्नर जो है वो कर्वी आपको दिए गए हैं। इसके अलावा यहाँ आपको टेक्सचर डिजाइन लाइनिंग है ये आवाज़ आप सुन सकते हैं, इन पर रिजेस हैं, स्क्रैचेस कम आते हैं, ग्रिप अच्छी बनती है। नीचे सैमसंग की ब्रांडिंग की गई है और कैमरा सेटअप को देखें तो ट्रिपल कैमरा सेम साइज के लेंस हैं, जिसमें मेन कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी यहाँ पर दिया गया है और 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर आपको इसमें भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। दोनों ही स्मार्टफोन के साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, साथ में पावर ऑन की भी यहीं पर दिया गया है। जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स और ऊपर की साइड आपको सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए दे रहा है गैलेक्सी F13 और T1X में आपको सिम ट्रे ऊपर की साइड मिलती है। लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे सैमसंग दे रहा है और बॉटम में दोनों स्मार्टफोन में बिल्कुल सेम 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर ग्रिल दिया गया है। दोनों स्मार्टफोन की ब्राइटनेस को 100% कर लिया है। यहाँ का जो इंटरफेस है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा और करीब से आपको दोनों की डिस्प्ले को दिखाएं तो बहुत ही कलरफुल और ब्राइट डिस्प्ले आपको दोनों स्मार्टफोन में मिल जाती है। ब्राइटनेस और कलर्स मुझे ज्यादा बेटर सैमसंग गैलेक्सी F13 के लगे। इसके अलावा 450 निट्स की ब्राइटनेस आपको T1X में और 480 निट्स की ब्राइटनेस गैलेक्सी F13 में दी गई है। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन के आइकन आप देख सकते हैं। यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही यहां पर आपको सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। प्री इंस्टॉल ऐप दोनों स्मार्टफोन में दी गई है, हालांकि इन्हें आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है आपको T1X में और गैलेक्सी F13 में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन के जो एज और बेजल्स हैं कॉर्नर से थिक हैं, लेकिन नीचे चिन थोड़ी सी ज्यादा आपको नजर आएगी। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले की, तो 6.58 इंच की full HD plus IPS LCD दी गई है Vivo T1X में, जिसका aspect ratio twenty to nine, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred eight pixel और पिक्सल डेंसिटी 401 ppi की मिलती है। और सैमसंग गैलेक्सी F13 में आपको 6.6 इंच की फुल HD plus display दी गई है और इसमें आपको PLS TFT का पैनल दिया गया है, twenty is to nine aspect ratio, screen resolution ten eighty into two thousand four hundred eight pixel और पिक्सल डेंसिटी 400 ppi की मिलती है। इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है, जबकि T1X में आपको पांडा ग्लास का प्रोटेक्शन मिलता है। चलिए दोस्तों अब सेटिंग पे नजर डालते हैं। शुरुआत T1X से करते हैं। इसकी सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो अंदर जो इंटरफेस है वो कुछ इस टाइप का आपके सामने खुलता है, जहां सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। फन टच OS 12 आपको इसमें मिलता है। 2.4 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। चिपसेट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 का मिल जाता है। Four G B RAM plus one G B virtual RAM दी गई है। RAM type L P D D R four X और स्टोरेज सिक्सटी फोर जीबी का दिया गया है और एक्सपेंडेबल मेमोरी वन टेराबाइट तक आप बढ़ा सकते हैं। स्टोरेज टाइप UFS 2.2 का आपको इसमें मिलता है। सिक्स एन एम का फैब्रिकेशन, एड्रीनो 610 के ग्राफिक आपको इसमें दिए गए हैं। वहीं अब आते हैं सैमसंग गैलेक्सी F13 की सेटिंग पर। तो इसकी सेटिंग को भी जैसे आप ओपन करोगे तो अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, जहां सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है और इसमें आपको सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में जाना है, जहां आपको वन UI core version 4.1 मिलता है। एंड्रॉइड वर्जन आपको इसमें 12 मिलता है, जबकि वीवो में 11 दिया गया है और यहाँ पर ज़्यादा कोई इंफॉर्मेशन आपको दिखेगी नहीं। चलिए हम बताते हैं आपको टू गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको इसमें दिया गया है। चिपसेट सैमसंग एक्सिनोस 8 का आपको इसमें मिलता है। एट एन एम का फैब्रिकेशन और ग्राफिक माली जी फिफ्टी टू के आपको इसमें दिए गए हैं। Four G B RAM, sixty four G B का internal storage, expandable memory one terabyte तक आप इसमें भी बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन की हाइट भी देख लेते हैं तो 164.2 मिलीमीटर की हाइट आपको वीवो में और सैमसंग में 165.4 मिलीमीटर की हाइट मिलती है। थिकनेस को देखें तो T1x में आपको 8 एम एम की थिकनेस और 9.3 एम एम की थिकनेस आपको सैमसंग में मिलती है। वेट में भी अंतर है, 182 ग्राम का हमारा vivo T1x और सैमसंग गैलेक्सी F13 है 207 ग्राम का। ऐसा इसलिए क्योंकि इसके अंदर आपको मिलती है सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी और यहाँ आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है। चलिए दोस्तों एक छोटी सी नज़र दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं। तो ये हमने यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा को नॉर्मल मोड में ऑन कर दिया है, तो कलर का थोड़ा डिफरेंट, थोड़े से जो एक्चुअल कलर हैं वो सैमसंग के कैमरा से नज़र आ रहे हैं। दोनों में आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है और यहाँ पर थोड़ी सी जो वीवो है वो एडिटेड पिक्चर, मतलब यहाँ पर फिल्टर जैसा यूज़ किया हुआ ऐसा इमेज आपको देखने को मिलेगा। अभी मैं दोनों स्मार्टफोन के जो कैमरा है उनका फुल जूम क्वालिटी आपको दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप अंतर साफ साफ देख सकते हैं। थोड़े से बेटर कलर आपको सैमसंग F13 के देखने को मिलते हैं। वहीं दोनों स्मार्टफोन का जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है वो है 8 मेगापिक्सल का और यहाँ पर भी मुझे सैमसंग का थोड़ा सा बेटर कैमरा लगा इसका सेल्फी कैमरा, जबकि दोनों में 8 मेगापिक्सल का है। तो यहाँ पर तो आप सभी की पसंद मैटर करती है, आपको दोनों में से कौन सा कैमरा अच्छा लग रहा है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे बारह हज़ार रुपये के अंदर आने वाले दो बेहतरीन स्मार्टफोन। दोनों ही स्मार्टफोन अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं, लेकिन दोस्तों बात आती है मैं कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए, तो सबसे पहले तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। आप अगर वीवो यूज़र हो तो वीवो का आपको पसंद आएगा, सैमसंग यूज़र हो तो सैमसंग का पसंद आएगा। बाकी बिल्ड क्वालिटी और मोबाइल का जो लुक है उसमें यहाँ पर मुझे vivo T1x बहुत ही बढ़िया लगा। कैमरा क्लैरिटी इसकी भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, हालांकि सैमसंग का भी अच्छा कैमरा दिया गया है, लेकिन ये आपको थोड़ा सा मोटा और भारी जरूर लगेगा हाथ पर।